इस वीडियो में गाइज हम लोग बात करने वाले हैं Realme UI 6.0 update के कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स के बारे में, जो कि आपको जल्दी ही इंडिया में अपडेट है वो मिलेगा। सो इस वीडियो में काफी सारी इंफॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं, जैसे कि काफी सारे नए फीचर्स हैं वो आपको इस अपडेट के अंदर मिलेंगे, कौन सी डिवाइस लिस्ट है वो यहाँ पर रहने वाली है और अपडेट का जो शेड्यूल है ना वहां पर क्या होगा और इंडिया में अपडेट है वो कब रिलीज होगा। तो कंप्लीट वीडियो होगी, वीडियो को एंड तक वॉच करना। अच्छी लगती है वीडियो लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। तो गाइस चाइना के अंदर काफी सारे स्मार्टफोन के लिए ये जो अपडेट है ना वो यहाँ पर अवेलेबल हो चुका है और ये जो मैं आपको फीचर्स बताने वाला हूँ ना ये वहां से ही सामने निकल के आए। तो गाइस आपको एक नया फीचर है वो देखने को मिलेगा, कलर ओएस 15 कह लो, ऑक्सीजन ओएस 15 कह लो या फिर Realme UI 6 update कह लो। तो यहाँ पर आपको पता ही है iOS 18 update के अंदर क्या होता है, जैसे कि एप्पल के दो स्मार्टफोन है ना वो हम लोग इस प्रकार से टच करते हैं तो काफी सारी हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। तो सेम टू सेम वैसी ही एनिमेशन है वो आपको Realme UI 6 update के अंदर भी मिलेगी और वैसी ही इंफॉर्मेशन है ना वो आपको मिलेगी। तो काफी सारे यहाँ पर जो iOS 18 से फीचर है ना वो यहाँ पर एक्सटेंड किए गए हैं Realme UI 6.0 update के अंदर। और जो सेकंड बड़ा चेंज लोग है ना गाइस वो आपको मिलेगा लाइव अलर्ट्स का, जो कि Realme UI के अंदर होगा और Oppo के अंदर आप लोग कह सकते हो इसको फ्लूइड क्लाउड। तो एक डायनेमिक आइलैंड टाइप का फीचर है वो यहाँ पर ऐड होगा, जहां पर आपका जो सेंटर में कैमरा मॉड्यूल है ना उसके अराउंड आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और उस पर अगर आप लोग क्लिक करोगे ना तो आप लोगों को तीन चार एप्लीकेशन का एक्सेस है वो एक साथ में देखने को मिल जाएगा और काफी सारे यहाँ पर जो एक्शन है ना वो भी आप लोग यहाँ पर इससे परफॉर्म कर पाओगे। तो ये वाला फीचर आपको कैसा लगा आप लोग हमें बता सकते हो। बाकी आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। और गाइज ये जितने भी जो इन्फॉर्मेशन है ना वो मैंने आपके साथ में पहले ही शेयर कर दिए इस Realme UI update के टेलीग्राम चैनल के अंदर, तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। आपने देखा होगा हमारे फ्रेंड्स के पास में आईफोन है वो इस वक्त कुछ ज्यादा ही है, मतलब कि काफी ज्यादा आईफोन सेल हो रहे हैं। तो आपको एक नया फीचर मिलेगा ओ प्लस कनेक्ट का, जिसके अंदर क्या होगा आप लोग अपने किसी भी रियलमी फोन को आईफोन के साथ में कनेक्ट कर पाओगे और काफी क्विकली कोई फोटो या फिर वीडियो फाइल है ना वो यहाँ पर शेयर कर पाओगे। जैसे कि यहाँ पर ये वाली फोटो है वो आप लोग सेंड करोगे ना तो यहाँ पर आईफोन है उसके अंदर चली जाएगी और आईफोन से कोई फोटो है ना वो यहाँ पर सेंड करोगे तो ये वाली फोटो है ना वो आपके रियलमी के फोन के अंदर आ जाएगी। तो देख सकते हो इस फोन से ये वाली फोटो है ना वो यहाँ पे आ चुकी है और इंडिया में भी ये वाला जो फीचर है ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और साथ ही में ओप्पो ने यहाँ पर ये चीज बोली है कि हंड्रेड फोर के फाइल्स है ना वो आप लोग इजीली शेयर कर पाओगे ओनली एट सेकेंड के अंदर आईफोन से ओप्पो के अंदर, ओप्पो से आईफोन के अंदर। और सेम ये वाला जो केस है ना वो आप लोग रियलमी के साथ में ले सकते हो। अब आपने ये तो सुना ही होगा कि कंट्रोल सेंटर है वो हमें चेंज देखने को मिलेगा, लेकिन वो चेंज होता कैसे होने वाला है, तो जो लैंडस्केप मोड है ना उसके अंदर हमें कंट्रोल सेंटर है उसकी डिजाइन कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगी। काफी इसके अंदर चेंजमेंट है वो यहाँ पर किए गए हैं। सबसे बड़ा चेंज लोग है वो तो आपको मिलता है आइकन्स के अंदर, प्लस ब्लर की इंटेंसिटी है उसको यहाँ पर इंक्रीज किया गया है, जिससे ओवरऑल जितने भी जो ऑप्शन है ना वो काफी क्लियरली यहाँ पर विजिबल हो रहे हैं। अभी जो एकदम जो आपको कंट्रोल सेंटर मिलेगा ना उसकी इमेज है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा यहाँ पर आने वाला है। तो गाइस इस प्रकार का कंट्रोल सेंटर है वो आपको मिल जाएगा। अभी यहाँ पर चाइनीज लैंग्वेज है क्योंकि ये वाला जो अपडेट है वो वहीं से आता है, उसके बाद में इंडिया में आता है। तो ये वाला कंट्रोल सेंटर की डिजाइन है वो आपको कैसे लगी आप लोग मुझे बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। वैसे हमारे फोन के अंदर अभी कुछ इस प्रकार कंट्रोल सेंटर है तो ये भी बुरा नहीं है, काफी दिखने में यहाँ पर अच्छा इसका लुक है। बस रियलमी को यहाँ पर एक चीज करनी चाहिए जिससे आप लोग भी यहाँ पर एग्री होंगे, ये जो ब्लर इंटेंसिटी है ना, ब्लर का जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पर रियलमी को सभी फोन्स के अंदर देना चाहिए और यही सेम ब्लर की इंटेंसिटी है वो आपको नया वाला जो कंट्रोल सेंटर है उसके अंदर भी देखने को मिल जाता है। आइकन्स गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस प्रकार से मिलने वाले हैं और स्टेटस बार है उसके अंदर भी आपको काफी सारे चेंजेस हैं वो यहाँ पर मिल जाते हैं, जैसे कि 86% हमारे फ़ोन की बैटरी चार्ज है। तो ये वाला जो लेआउट है ना वो आपको थोड़ा डिफरेंट यहाँ पर देखने को मिलता है। अब गाइज मैं आप लोगों से बात करूं रियलमी के फ़ोन के अंदर आपको अपडेट तो यहाँ पर मिल जाएगा, लेकिन कौन से मंथ के अंदर मिलेगा, तो इंडिया की जो लिस्ट है ना वो तो अभी आई नहीं है। चाइना की लिस्ट यहाँ पर अवेलेबल है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे मैंने इसके ऊपर कल आपके साथ में कंप्लीट वीडियो है वो भी शेयर कर दी थी, तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर सकते हो। ये जो लिस्ट है ना इसी की इंफॉर्मेशन मैंने आपके साथ में शेयर करी थी। नवंबर मंथ के अंदर आपको इन सिक्स स्मार्टफोन के लिए अपडेट मिलेगा चाइना के अंदर। और अगर ये वाला इनमें से कोई स्मार्टफोन आपके पास में इंडिया में है ना तो जब भी चाइना में अपडेट आ जाएगा उसके 10 से 15 डेज के अंदर अपडेट वो आपको इंडिया में मिल जाएगा। बाकी दिसंबर मंथ है, इसके अंदर काफी सारे रियलमी के पॉपुलर स्मार्टफोन है, जैसे कि रियलमी की 13 की कंप्लीट सीरीज है, 13 प्रो, 13 प्रो प्लस, 12 की कंप्लीट सीरीज है और ये कुछ नियो जीटी सीरीज के भी आपको फोन्स के मिल जाते हैं। बाकी क्वार्टर वन मतलब कि जनवरी, फरवरी, मार्च, इन थ्री मंथ के अंदर आपको अपडेट है वो रियलमी की कंप्लीट 11 सीरीज के अंदर और रियलमी के दो जो 10 सीरीज के स्मार्टफोन है उनके अंदर, बाकी कुछ बजट स्मार्टफोन है उनके अंदर भी आपको अपडेट मिल जाएगा। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन चाहिए तो वीडियो मैंने आपको बता दिया, उसको आप लोग यहाँ पर वॉच कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग बात करें कुछ और नए फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर अपडेट काफी ज्यादा स्मूथ होने वाला है, देख सकते हो। फोन को आप लोग जैसे यहाँ पर अनलॉक करोगे तो जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले से लॉक स्क्रीन, लॉक स्क्रीन से जो होम स्क्रीन की एनिमेशन है ना भाई काफी ज्यादा स्मूथ है। लेकिन ये वाला फीचर आपको ओनली रियलमी की जो फ्लैगशिप स्मार्टफोन है, मतलब कि जिनका प्रोसेसर काफी ज्यादा कैपेबल है, उसी के अंदर मिलेगा। बजट फोन के अंदर ऐसी एनिमेशन है वो आना यहाँ पर मुश्किल है। बाकी अपडेट आने के बाद में हम लोग यहाँ पर बता सकते हैं। बाकी नेक्स्ट चेंज है वो आप लोग देख सकते हो guys, app opening closing animation है वो काफी ज्यादा फास्ट हो चुकी है। और जैसे आप लोग एप्लीकेशन को क्लोज करोगे तो ब्लर की इंटेंसिटी है वो भी आपको पहले वाले अपडेट के कंपैरिजन में थोड़ी ज्यादा मिल जाती है। तो ये एक काफी बड़ा चेंज लोग है। बाकी जो नेक्स्ट चेंज लोग है ना वो आपको मिलेगा iOS 18 update की तरह। एआई फीचर्स जब आप लोग एक्सेस करोगे तो इसकी जो एनिमेशन है ना वो आपको सेम टू सेम यहाँ पर जो एप्पल का फोन है ना उसकी तरह यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। जैसे कि यहाँ पर कुछ ऐसी एनिमेशन आ जाएगी। बाकी इसकी एक कंप्लीट और वीडियो मेरे पास में है तो आप लोग यहाँ पर ये वाली वीडियो देख सकते हो। सेम ऐसी एनिमेशन है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। बात करें हम लोग आइकन्स के बारे में तो गाइस आइकन्स की डिजाइन है ना वो आपको इस बार चेंज देखने को मिलेगी Realme UI 6.0 update के अंदर। ये वाली जो फोटो है ना इसके अंदर आप लोग देख सकते हो स्टेटस बार है वो भी लगभग अभी वाले हमारे अपडेट से सेम मिल जाता है, डायनेमिक आइलैंड मिल जाता है। और नीचे की तरफ आप लोग देखते हो ना तो ये वाले जितने भी जो आइकन्स हैं वो आपको Realme UI 6 update के अंदर मिलते हैं। अब ये वाला जो आइकन है नोट्स एप्लीकेशन का, ये आपने जो ट्रेलर यहाँ पर रिलीज हुआ था ओप्पो का उसके अंदर भी आपने देखा होगा सेम टू सेम ये आइकन है और यही आपको आइकन Realme UI 6 update के अंदर मिल जाएगा। और भी काफी सारे आइकन है, जैसे कि गैलरी का आइकन है वो आपको इस बार काफी ज्यादा चेंज मिलेगा। कैमरा का लोगो है वो आप लोग देख सकते हो आइकन का। बाकी यहाँ पर जो क्लॉक है उसका भी आप लोग इंटरफेस देख सकते हो। तो ये सभी जो आइकन्स है ना वो पहले से मैं अपने फोन के अंदर यूज कर पा रहा हूँ। अगर आपको जानना है कैसे आप लोग ये सभी आइकन्स अभी अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो तो मैंने वीडियो बना दी है, आप लोगों को लिंक ऊपर आई बटन पे मिल जाएगी। कंप्लीट आप लोग यहाँ पर वीडियो को वॉच कर सकते हो। बाकी गाइस चाइना के अंदर तो जो अपडेट रिलीज होगा ना उसके अंदर Realme UI 6 का इस प्रकार का जो लोगो है ना वो यहाँ पर सामने निकल के आया है। अब देखने वाली बात ये रहती है इंडिया में भी आपको सेम यही वाला आइकन मिलता है या फिर कुछ अलग है ना वो यहाँ पर रियलमी की तरफ से किया जाता है। कंप्लीट लेआउट है वो आप लोग देख सकते हो Realme UI 5 update के आइकन्स का और Realme UI 6 update के आइकन्स का। कैमरा का जो इंटरफेस है ना गाइस वो आपको यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। साथ ही में ये गैलरी का आइकन अभी है और ये बाद में कुछ ऐसा होने वाला है। तो ये आपको कंप्लीट लेआउट है ना वो यहाँ पर आइकन्स का मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पे आपको साथ में शेयर कर दिए, तो आप लोग आके यहाँ पर देख सकते हो। और जितनी भी इंफॉर्मेशन है गाइस, काफी सारी वीडियोस और स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो मैंने आपके साथ में शेयर कर कर रखी है, तो आप लोग आके यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। बाकी आपको जो भी डाउट है, सजेशन है, नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना और अच्छी लगती है वीडियो तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। बाकी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो Realme Telegram चैनल। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।